दोस्तों, कलाकार सिर्फ कलाकार नहीं होते, वह तो अपनी मेहनत से कला को साकार करने वाले होते हैं। संघर्ष भरे जीवन में कठिनाइयों को कर किनारे, मेरे हिसाब से उसी कलाकार को सच्चा कलाकार कहते हैं। जी हाँ, ऐसे ही एक बेहतरीन एक्ट्रेस Rupali Ganguly से आज मैं पायल आपको मिलवाऊंगी। मैं आपको उनकी रियल लाइफ और रील लाइफ का अब तक का सफ़र बताऊंगी। TV की मशहूर एक्ट्रेस Rupali Ganguly तो आपको याद ही होगी, जिन्होंने popular comedy serial Sarabhai versus Sarabhai में अपनी कमाल की कॉमिक टाइमिंग से लाखों दिलों को जीता था। रूपाली का जन्म 5 अप्रैल 1977 को कोलकाता में हुआ था। एक्टर Rupali Ganguly जाने माने फिल्म डायरेक्टर अनिल गांगुली की बेटी है। वह बचपन से ही कला की दुनिया से जुड़ी हुई है। उन्होंने 2000 में television की दुनिया में एंट्री की। उनका पहला सीरियल था सुकन्या। इसके बाद वह संजीवनी और भाभी जैसी सीरियलों में भी दिखी। उसके बाद उन्होंने कई रियलिटी शोज भी किए, जिनमें खतरों के खिलाड़ी, Bigg Boss, Fear Factor, Kitchen Champion, Meethi Churi जैसे सीरियल शामिल है। वहीं अपनी पर्सनल लाइफ की वजह से वह लंबे समय से TV की दुनिया से दूर थी। रूपाली को आखिरी बार सोनी TV के शो कुछ खट्टा कुछ मीठा में देखा गया था, जो कि साल 2013 में आया था। लेकिन अब Rupali Ganguly की लगभग सात सालों के लंबे समय के बाद Anupamaa नाम के शो के साथ television की दुनिया में वापसी हुई। यह शो स्टार प्लस और डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर आ रहा है। ये एक मराठी सीरियल का रीमेक है, जिसमें एक हाउसवाइफ की कहानी दिखाई गई है। रूपाली की शादी को सात साल से ज़्यादा समय बीत गया है। उन्होंने 6 फरवरी 2013 को अश्विन के वर्मा से शादी की थी। शादी के करीब ढाई साल बाद दोनों पेरेंट्स बने और 2015 में उनके बेटे का जन्म हुआ। रूपाली सोशल मीडिया पर भी काफ़ी एक्टिव है और अक्सर खुद से जुड़े पोस्ट शेयर करती रहती है। इंस्टाग्राम पर उनके ढाई लाख से भी ज़्यादा फॉलोअर्स है। Hindi TV serial टीआरपी के मामले में पिछले काफ़ी समय से नंबर एक पर बना रहा है सीरियल Anupamaa. Rupali Ganguly इन दिनों चर्चा में है। Rupali Ganguly मौजूद समय में सबसे ज़्यादा चर्चित TV पर्सनालिटी है। स्टार प्लस पर प्रसारित इस सीरियल की कहानी अधिक उम्र के पति पत्नी के रिश्ते पर आधारित है, जिसमें अपने पति पर अटूट विश्वास करने वाली Anupamaa को धोखा मिलता है। Anupamaa को जब ये पता चलता है कि उनके पति का उनके सेक्रेटरी के साथ संबंध है तो वह टूट जाती है, लेकिन फिर वह अपने परिवार व बच्चों के लिए अपने आप को संभालती है। Anupamaa का ये एक शक्त महिला के रूप में खुद को ढालती है। कैरेक्टर सबको खूब पसंद आ रहा है। ये ऐसा शो है जिसमें एक लेडी के स्ट्रगल की बात दिखाई गई है, कैसे एक हाउसवाइफ की वैल्यूज़ को ठेस पहुंचती है और उनसे फिर कैसे अपनी एक नई पहचान बनाने के लिए वह फाइनली अपने आप को उस मोड़ में ढाल लेती है। अब ये देखना दिलचस्प होगा कि Anupamaa की कहानी आगे क्या मोड़ लेती है। वेल, Anupamaa जी उर्फ Rupali Ganguly ने एक इंटरव्यू में बातचीत के समय बताया था कि उनका बेटा अब सात साल का हो गया है, इसीलिए उसे कुछ घंटों के लिए घर छोड़ सकती है। दूसरा, Anupamaa का रोल इतना अच्छा था कि वह मना ही नहीं कर पाई। उनके पति ने भी उन्हें काफ़ी सपोर्ट किया। उनके लिए ये मुश्किल थी कि उनकी सास की उम्र काफ़ी ज़्यादा है और बेटा मात्र सात साल का है। ऐसे में दुविधा ये थी कि सबको घर छोड़कर वह शूट पर कैसे जाए, लेकिन उनके पति ने उन्हें काफ़ी सपोर्ट किया और कहा कि वह सब मैनेज कर लेंगे। वह रूपाली जी, आप सही में हम सबकी फेवरेट एक्ट्रेस है। एक बात वैसे दोस्तों मुझे समझ नहीं आई, हमारे TV सीरियल्स में इतने बड़े-बड़े घर होते हैं, लेकिन जब लाइट जाती है तो सब मोमबत्ती क्यों ढूंढते हैं? क्या उन बड़े घरों में जनरेटर तक की फैसिलिटी नहीं है? क्या पता है ये TV शोज़ में कुछ भी हो सकता है जनाब। आज के लिए बस इतना ही, फिर मैं पायल लौटूंगी आपके लिए ऐसी ही मसालेदार चटपटी और Gossips लेके। तब तक के लिए अलविदा। मेरे चैनल Telly Mirch Masala को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए।